हेलो दोस्तों, आज मैं आपको इस डिज़ाइनर ब्लाउज़ की कटिंग एंड स्टिचिंग शेयर करने वाली हूँ। आप भी इसे सीखना चाहते हैं तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो सबसे पहले हमको drafting करनी होती है कोई भी ब्लाउज़ कटिंग करने के लिए। तो इसके लिए मैं यहाँ पे पेपर पे 15 इंच लेंथ मैंने मार्क कर लिया है, क्योंकि मुझे ब्लाउज़ की लेंथ 15 इंच चाहिए। यहाँ से एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे 15 इंच पे। और हाफ ऑफ शोल्डर लेते हैं तो बोट नेक के लिए क्या ज़्यादा लेना होता है तो सेवन इंच लेंगे और आर्म के लिए सिक्स पॉइंट फाइव इंच। और यहाँ पे one fourth of bust round लेते हैं, जो फोर्टी इंच का हम बस्ट बना रहे हैं तो यहाँ पे ट्वेल्व इंच मैंने लिया है, ten plus two inch extra. यहाँ पे फाइव इंच का बोट नेक रहेगा और यहाँ पे ऐसा आर्म कर्व बनाएंगे फ्रंट एंड बैक दोनों के लिए। फ्रंट का जो डेप्थ रहेगा थ्री इंच रहेगा, जो ओपन रहेगा, और बाकी जो ट्रांसपेरेंसी रहती है वो नीचे आप थ्री इंच ले सकते हैं। यहाँ पे मैं स्वीट हार्ट नेक बना रही हूँ, इस टाइप का नेक जैसा होता है, और इसे हम कट कर लेंगे। ये फ्रंट एंड बैक एक साथ मैंने मार्किंग किया है अभी, पहले क्योंकि design फ्रंट का अलग होगा बैक का अलग होगा, इसमें पहले इसे एक साथ कट कर लूँगी फ्रंट एंड बैक को एक साथ, उसके बाद फ्रंट अलग करके फ्रंट की डिज़ाइनिंग, देन बैक अलग करके बैक की डिज़ाइनिंग। तो ये फ्रंट मैंने अलग कर लिया है, जिसमें जो ये बस्ट पॉइंट भी हम मार्क कर लेंगे, जो कि ऊपर से टेन इंच लेते हैं और इधर one fourth of one tenth of bust लेते हैं, जो कि फोर इंच होता है। तो ऐसा करके हम वन टू इंच का डार्ट दे देंगे। और यहाँ पे आर्म कर्व के लिए यहाँ पे थोड़ा सा डेप्थ देते हैं, वो मैंने कर्व बना लिया है। और हमारा फ्रंट हो गया, बैक पे हम डार्ट्स देते हैं यहाँ पे, और five inch width, neck width और टू पॉइंट फाइव इंच का ओपन नेक डेप्थ रहेगा। और आप जितना भी डेप्थ लेना चाहते हैं जो कि ट्रांसपेरेंसी रहेगा वो आप ले सकते हैं। यहाँ मैंने ट्वेल्व इंच लिया है। आपने design पे देखा होगा इस टाइप का कुछ शेप है, तो हम इसे ऐसे ही कट कर लेंगे। और ये वाला पोर्शन जो है उसको बाद में कट करेंगे क्योंकि वो पोर्शन हमको ओपन चाहिए। तो यहाँ मैंने ब्लाउज़ के लिए वन मीटर नेट का फैब्रिक लिया है, हाफ मीटर सैंटून फैब्रिक लिया है अस्तर के लिए, हाफ मीटर कॉटन फैब्रिक लिया है। तो दो अस्तर नेट कपड़े में आप दो अस्तर ही लगाएं तब आपका कपड़ा मतलब फिटिंग अच्छी बैठती है। अगर आप सिंगल कपड़ा ही लगाएंगे, चलो शाइन तो है कुछ नहीं होता ऐसा, लेकिन सिंगल लगाएंगे तो आपको बहुत लूज़ लूज़ सा महसूस होगा, फिटिंग आपको अच्छी नहीं लगेगी। इसीलिए हमेशा जब भी आप नेट के या फिर कोई भी साड़ी का कपड़ा पतला फैब्रिक है तो उसमें आप दो अस्तर ही लगाएँ तो फिटिंग बहुत अच्छी आती है, बहुत अच्छा रहता है, कंफर्ट रहता है पहनने में। और ड्राफ्ट को सेम पेपर पे, सॉरी सेम फैब्रिक पे रख के, जो भी फैब्रिक पे आपको कट करना है ऐसा रख के हाफ हाफ इंच की मार्जिन छोड़ते हुए हम इसे कट कर लेंगे। स्लीव्स भी वैसे ही हम कट कर लेंगे हाफ हाफ इंच की मार्जिन छोड़ते हुए।
ये हमने मेन नेट फैब्रिक पे कटिंग कर ली है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे अस्तर वाले फैब्रिक पे, जो कि सेंटून फैब्रिक है। तो उसके लिए हमको यहाँ पे ऐसे कट करना होगा, क्योंकि ऊपर का जो पोर्शन है वो ट्रांसपेरेंट है। इस वजह से हमको ये वाला पोर्शन कट करके निकालना, जितना पोर्शन कट होके निकल रहा है वो ट्रांसपेरेंट रहेगा, वो नेट के ऊपर रहेगा और बाकी जो बचा हुआ है उसमें अस्तर में आएगा। तो ये मैंने सेंटून फैब्रिक लिया है अंदर लाइनिंग के लिए। तो सेंटून में क्या नेट के अंदर शाइन अच्छा है इसलिए मैंने लिया है। शॉर्ट सैटिन कपड़ा मुझे पसंद नहीं है क्योंकि उसके धागे बहुत निकलते हैं और उतना अच्छा नहीं लगता। तो सेंटून में क्या शाइन भी रहता है और अच्छा भी लगता है इसे पहनने में। तो इसे मैंने मार्क कर लिया है। इसे भी हाफ हाफ इंच की मार्जिन छोड़ते हुए हम कट करेंगे। और सेम वैसे ही कॉटन फैब्रिक पे भी हम कट कर लेंगे। अब आते हैं स्टिचिंग पार्ट पे। तो ये जो मैं अभी मैंने लिया है ये बैक का पार्ट है, आप देख सकते हैं ऐसा स्क्वायर मैंने कट किया था। तो इसे हम फर्स्ट ऐसे जॉइन करेंगे, सिलेंगे, देन उसे वापस पलट देंगे। तो वैसे ही आपको फ्रंट पे भी करना है, बैक पे भी करना है और जो इसकी जो फिनिशिंग है वैसे ही हम फिनिशिंग करेंगे, देन उसके बाद नेट का कपड़ा ऊपर से लगाएंगे। तो आप देखिए मैं कैसे करती हूँ। इसे बनाना बहुत ही आसान है, आप भी इसे बना सकते हैं। एक बार ट्राई करिएगा बनाने का, क्योंकि देखने में डिफ़िकल्ट लगता है। मैंने ऐसे ही कुछ कुछ और ब्लाउज़ डिज़ाइंस अपने चैनल पे डाले हुए हैं। अगर आप इसे सीखना चाहते हैं तो मेरे वीडियो पे, मेरे चैनल पे विज़िट करेंगे तो आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा, तभी मेरे को, तब आपको मेरे वीडियो वीडियो का आने वाला नोटिफिकेशन आपको मिल पाएगा। तो ज़रूर सब्सक्राइब करके रखें मेरे चैनल को ऐसे वीडियोस, लर्निंग वीडियोस देखने के लिए। तो ये देखिए मैंने उसे अंदर वाला अस्तर को स्टिच कर लिया है और उसके ऊपर मैंने नेट वाला फैब्रिक रख दिया, जैसे मैंने पेपर पे बताया था। तो हम इसे स्टिच यहाँ पे हमेशा ध्यान रखें, आप डायरेक्ट ऐसे रख के ना स्टिच करें, क्योंकि पहले पिनअप कर लें, अच्छे से मार्किंग कर लें, उसके बाद ही करें, वरना डायरेक्ट आप करेंगे तो इधर उधर हो जाता है कपड़ा। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस आपको बता रही हूँ, इसलिए पहले अच्छे से पिनअप कर लें, देन उसके बाद ही आप ऐसा स्टिच करें। तो यहाँ पे बस्ट पॉइंट के लिए मार्किंग करेंगे, जो ऊपर से टेन इंच लेते हैं, यहाँ फोर इंच लेंगे, जो one tenth of bust round होता है। वन इंच नीचे लेकर हम ऐसा लाइन मार्क कर लेंगे और यहाँ पे वन इंच इधर, वन इंच इधर डार्ट दे देंगे टू इंच का। तो अगर आपको ज़्यादा लग रहा है तो आप हाफ हाफ इंच का भी डार्ट भी दे सकते हैं, जो टोटल वन इंच होगा। अब चाहे तो उसमें पैडेड भी, यहाँ पे पैडेड भी बना सकते हैं। जो जो बस्ट पॉइंट पे मैंने मार्क किया था उस पॉइंट पे बस्ट पॉइंट को रख के, पैड को रख के वैसा आप उसको स्टिच कर लेंगे साइड से। उसका वीडियो भी मैंने डाला हुआ है अपने चैनल पे, वो भी आप देख सकते हैं।
कि कप्स कैसे लगाने हैं ब्लाउज़ में, उसका भी वीडियो मैंने डाला हुआ है। ये देखिए मैंने यहाँ पे डार्ट्स लगा लिया है और आप चाहे तो इसमें कप भी लगा सकते हैं, पर मैंने यहाँ कप नहीं लगाया क्योंकि मुझे पसंद नहीं है कप्स लगाना उसमें। और वैसे ही बैक का भी हम स्टिच कर लेंगे, सेम दोनों को एक साथ रख के देन उसे वापस से पलट लेंगे, टर्न कर लेंगे। कॉर्नर्स पे ध्यान रखें, इस तरीके से ही सिलें और कॉर्नर्स पे अच्छे से नॉच दे दें ताकि अच्छे से वो मुड़ जाए, कॉर्नर अच्छे से बनकर आए। वैसे ही जैसे मैंने फ्रंट पे किया था वैसे ही पिनअप अच्छे से कर लें बैक का जो मेन नेट फैब्रिक के साथ, देन उसके बाद ही स्टिच करें, नहीं तो फिर कपड़ा इधर उधर हो जाता है, बराबर से फिनिशिंग नहीं आती है। तो ये देखिए बैक में कैसे स्टिच कर रही हूँ, नेट दिख नहीं रहा होगा, इतना पतला है। तो चलिए ये हो गया है। वैसे ही हम दूसरा साइड का भी बैक पार्ट कर लेंगे फिनिशिंग उसकी। तो ये देख सकते हैं ये बैक भी फिनिशिंग हो गया है। बीच में हम लगाएंगे ज़िप। तो ज़िप लगाने के लिए हमको कुछ अस्तर का कपड़ा से पहले फिनिशिंग करना होगा, उसके बाद हम ज़िप लगाएंगे। डायरेक्ट कैसे, डायरेक्ट हम नहीं लगा सकते ज़िप क्योंकि अच्छा नहीं लगेगा। पहले शोल्डर्स को हमने ज्वाइन कर लिया, उसमें स्लीव्स भी अटैच करना होगा, तो स्लीव्स अटैच कर लेंगे। ये ज़िप ऐसे इस तरीके से लगाएंगे। तो ज़िप लगाने के लिए ये एक कपड़ा जो अंदर का सैंटून फैब्रिक है उसे मैंने, उसे ही मैंने लिया है। उसे जैसे हम एक सिलाई करके वापस से पलट के सिलते हैं अपने वेस्ट साइड की फिनिशिंग करने के लिए, वैसे ही हम वहाँ पे ज़िप लगाने के लिए भी वैसे ही सिलाई करेंगे। पहले एक साइड सिलेंगे, देन उसे वापस पलट के पीछे सिल देंगे, उसके ऊपर हम ज़िप की डायरेक्ट सिलाई कर सकते हैं। बहुत आसान है तरीका, बहुत ही आसानी से आप सिल सकते हैं। तो ये वेस्ट राउंड की फिनिशिंग भी मैंने कर ली है वेस्ट साइड की। वैसे ही ये देखिए इस तरीके से पलट कर हम स्टिच करेंगे इसे। ये बैक का साइड है, मीन्स पल उल्टा साइड है, बैक नहीं, उल्टा उल्टा साइड है जहाँ मैं अभी स्टिच कर रही हूँ। तो ये स्टिच कर लेंगे। दोनों साइड्स पे बैक का जो पार्टीशन मैंने बीच से किया है दोनों साइड्स पे ऐसे स्टिच कर लेंगे। देन इसे डायरेक्ट ऐसे ही ज़िप हम लगा देंगे। आप सिंगल फुट लगा लेंगे इसके लिए हम, क्योंकि ज़िप लगाने के लिए शायद दो फुट ना चले, डबल साइडेड फुट ना चले, तो सिंगल फुट मैंने चेंज कर लिया है। यहाँ पे सिंगल फुट लगा लिया है, उसे क्या आसानी से लग जाता है।
तो ये ज़िप मैंने अटैच कर लिया है और इसे कटिंग करने के समय ध्यान दें, थोड़ा सा मार्जिन छोड़ के कट करें और चेन को नीचे कर लें। ऐसे इसे मोड़कर हम सिलाई कर लेंगे। अब इसके नेक की फिनिशिंग कर लेंगे। वैसे ही जैसे मैं सारे ब्लाउजेस को करती हूँ, क्रॉस में फैब्रिक को कट करके उसे जॉइन करके डबल फोल्ड करके हम ऐसे स्टिच करते जाते हैं। उसके बाद या तो अंदर कर, अंदर की साइड, बैक की साइड, सॉरी बैक की साइड नहीं, अंदर की साइड उल्टा साइड पे हम उसे पलट कर या तो हेमिंग करते हैं या तो फिर उसे स्टिच कर लेते हैं। पर जनरली मैं नेट फैब्रिक पे हेमिंग करती हूँ, वो ज़्यादा फिनिशिंग लगता है मुझे। तो ऐसे पूरे नेक पे मैंने ऐसे डबल डबल फोल्ड करके ऐसा कर लिया है और आप देख सकते हैं मैंने इसकी हेमिंग करके पूरी फिनिशिंग भी कर ली है नेक की। तो ये हो चुका है ब्लाउज़ कंप्लीट। मैंने वेस्ट साइड की भी फिनिशिंग कर ली है। स्लीव्स अटैच कर लेंगे हम। स्लीव्स तो जैसा कटिंग किए हैं उसको वैसे ही अटैच करना है, वो बहुत सिंपल है। बस ये ध्यान रखें क्योंकि जो भी गहराई वाला साइड है वो फ्रंट साइड पे रहे। और ये जो स्क्वायर वाला जो नेक है उस उस पर हम ये वाला लेस लगाएंगे जिससे कि उसकी लुक और अच्छा आ जाए, थोड़ा सा अट्रैक्टिव लगे। तो ये हम अटैच कर लेंगे। स्लीव्स में भी मैं सोच रही हूँ अटैच कर लूँ, स्लीव जो राउंड होता है वहाँ पर। तो ये हम अटैच कर लिए हैं, देख सकते हैं नेक पे। आप चाहे तो अपने हिसाब से भी लेस लगा सकते हैं, मुझे यहाँ पे सही लगा तो मैं यहाँ पे लगा लिया मैंने। और यहाँ पे फिर फिटिंग के लिए हम इस तरीके से हाफ ऑफ अपना बस्ट राउंड लेते हैं। जैसे फोर्टी है तो आप यहाँ पे half of bust round twenty दोनों तरफ बराबर रखकर ट्वेंटी इंच पे मार्किंग करिए। और वेस्ट का भी वैसे ही हाफ ऑफ वेस्ट राउंड है, जैसे थर्टी टू है तो उसका सिक्सटीन रखिए। और ये दोनों को ज्वाइन करके और स्लीव राउंड जितना है आपका, आर्म राउंड भी आप मेजर कर लें। आर्म राउंड पूरा जो है सर्कल करके कितना मेजरमेंट्स के ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाई है कैसे कैसे हम बॉडी मेजरमेंट लेते हैं कोई भी ड्रेस बनाने के लिए, उसका भी वीडियो आप देख सकते हैं मेरे चैनल पे, वो भी मिल जाएगा आपको। और हम जहाँ जहाँ मार्किंग किए हैं वैसे ही उसके ऊपर हम स्टिच कर लेंगे, देन हमारे ब्लाउज़ फिनिश फिनिश हो जाता है सिलना इसका। तो चलिए आज का वीडियो तो यहीं ख़त्म होता है। ब्लाउज़ सिलने का तरीका भी आपको क्लियर हो गया होगा, डिज़ाइनिंग क्लियर हो गया होगा कि मैंने कैसे इसे कटिंग किया, कैसे स्टिच किया। So I hope you like this video. So मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऐसे ही लर्निंग ट्यूटोरियल्स लेकर। अगर वीडियो पसंद आया हो, अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।